क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trustworthy channel study for civil services पे आज आपके समक्ष लेके आ गए हैं बाईस जून का current affair हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में upsc और अदर स्टेट पीसीएस एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है आज का सेशन। देखिए, upsc और epfo का कंप्लीट पेड ग्रुप या फिर टेस्ट सीरीज़ का पेड ग्रुप हमारा चालू है। आप लोग eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero double six zero eight nine पे कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। ठीक, देखिए हमारा इंस्टाग्राम का पेज है study for civil dot services. ठीक, study for civil services Telegram का चैनल है, main channel only current affair जो है आपका टेलीग्राम का चैनल है, only current affair without जो है आप स्पेस लिखिए मिल जाएगा आपको। और इसके अलावा ओनली upsc जो सिर्फ upsc के लिए फोकस है, फ्री चैनल है, उसको भी टेलीग्राम का आप ज्वाइन कर सकते हैं। देखिए इंपॉर्टेंट Topics प्रीलिम्स और मेंस के जो हो सकते हैं वो ये वाले हैं। Monoclonal antibodies के बारे में हम लोगों ने पीछे पढ़ा भी था, फिर से एक आया है नया तो उसके लिए इसको रखा गया है। ठीक, Monoclonal antibodies and Covid. इसके अलावा चाइना का शेंजूज बारह Manned Mission, ठीक है ना। एक्चुअली चाइना जो है अपना स्पेस स्टेशन खुद का बना रहा है, तो उसमें क्या क्या कौन कौन पार्ट्स हैं वो सब यहाँ पे बताया गया है। और इसमें Twitter का जो है सेफ हार्बर का जो लॉस हो गया है, ऐसा कहा जा रहा है, सेफ हार्बर रूल का लॉस हुआ है Twitter के लिए। ठीक, तो ये चीज़ है। और ये herbicide tolerant B T cotton, B T cotton जो है वो Herbicide Tolerant भी है, मतलब उसके ऊपर Herbicide डालेंगे तो उसके ऊपर फ़र्क नहीं पड़ेगा। और जो है आपका Integrated Power Development Scheme, ठीक, Integrated Power Development Scheme बिजली से संबंधित है ये। देखिए पहला टॉपिक हमारा जो है कि Monoclonal antibodies and Covid. अभी क्या हुआ है कि एक यूके में क्लिनिकल ट्रायल हो रहा था कोविड नाइन्टीन पेशेंट के ऊपर, तो उन्होंने क्या बनाया है, मोनोक्लोनल एंटीबॉडी कॉकटेल बनाया है एक्सपेरिमेंटल। अब इसमें कुछ नहीं है, इसका नाम पहले समझ लेते हैं, रीजन सी ओ वी टू, ठीक, इसका नाम है। और ये जो भी आपका most severely affected COVID nineteen patient है उनके लिए है। वैसे अभी तक जो भी मोनोक्लोनल एंटीबॉडी कॉकटेल बनती थी वो ज़्यादातर क्या था कि मीडियम और जो है आ, से लेके मतलब सीवियर के लिए नहीं, बाकी कोविड नाइन्टीन के जो पेशेंट होते थे उनके लिए होता था। ठीक, तो ये found to be life saving हो सकता है सीवियरली जो अफेक्टेड है कोविड नाइन्टीन पेशेंट के लिए, अभी क्लिनिकल ट्रायल ने ऐसा बताया है। ठीक, मोनोक्लोनल एंटीबॉडी कॉकटेल क्या होता है, एक देखिए एंटीबॉडीज़ हमारी बॉडी की जगह क्या है कि आर्टिफिशियली आपका जो है ये इंजेक्ट कर दिया जाता है, और ये जो भी आ, हमारे जैसे अभी अगर इसके सी आपका कोरोना के केस में देखा जाए तो जो इसके स्पाइक्स हैं, ये कांटे जो निकले हुए हैं, इसके ऊपर जो प्रोटीन है इसको ख़त्म करने के लिए इस पर चिपक जाता है, ताकि ये जो है ये सेल्स में जाके जो है अपने आप को मल्टीप्लाई ना कर पाए, ठीक। तो यहाँ पे ये काम हो रहा है कोरोना वाले केस में। तो ऐसी एंटीबॉडीज़ जो है बनाई जाती हैं किसी पर्टिकुलर वायरस के ऊपर जो है किस तरीके किस पर्टिकुलर तरीके से जो है हमला करने के लिए, और जो कि हमारे आर्टिफिशियली इंजेक्ट की जाती है, हमारे खुद की नेचुरल जो एक फिनोमिनन होता है जिसके थ्रू एंटीबॉडीज़ बनती है वो नहीं होता है, ठीक, आर्टिफिशियली डाल दिया था। तो ये सारी चीज़ है यहाँ पे बताया गया है, ठीक। आर्टिफिशियली आप इसको डालते हो, इम्यून सिस्टम जो है आपका को मतलब मिमिक करता है उसकी उसकी तरह ही ये एक तरीके से उसकी जो है नकल उतारता है। और इसमें क्या है कि स्पेसिफिक एंटीबॉडीज़ ही निकाली जाती हैं, फिर उनको क्लोन किया जाता है ह्यूमन बॉडी से निकाल के। और यहाँ पर जो कॉकटेल बनाया गया है इसका नाम है रीजन सी ओ वी टू, ठीक, दो एंटीबॉडीज़ से बनाया गया है ये, और स्पाइक प्रोटीन के लिए बनाया गया है। स्पाइक प्रोटीन को रोकना है ताकि वो सेल में ना घुस पाए। और how important are they in COVID nineteen treatment treatment में कोविड नाइन्टीन के उपचार के लिए कितने महत्वपूर्ण हैं, तो काफ़ी देखा गया है कि ऑप्टिमिज्म है इसमें लोगों के अंदर। जो आ, कई लोग के ऊपर क्लिनिकल ट्रायल किए गए हैं तो उसमें देखा गया है कि उनका जो हॉस्पिटलाइजेशन में जाना रिस्क जो है वो कम हो गया है। सम मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ जो है आ, वो आपका मल्टीपल जो वेरिएंट्स हो ना, जैसे अल्फ़ा बीटा गामा डेल्टा, उनके खिलाफ भी काफ़ी जो है देखा गया है कि कारगर हो गया है, ठीक है। और प्रॉमिसिंग पार्ट इसका ये है कि काफ़ी ज़्यादा तो प्रॉमिसिंग पार्ट तो हैं, लेकिन कुछ लिमिटेशंस भी हैं, ठीक। जैसे कि ये देखा गया है कि shown therapy shown the high risk groups जो है आपका mild to moderate COVID nineteen वाले जो हैं, ठीक है ना, कोविड नाइन्टीन के केसेस जो पेशेंट हैं उनके ऊपर ज़्यादा सक्सेसफुल हुआ है, ठीक। और जो है जो सीवियर वाले हैं हालांकि अभी तक ज़्यादा नहीं, और जिनको रिक्वायर्ड होती है कि ऑक्सीजन पे हैं जो लोग, ठीक है ना, उनके ऊपर अभी इतना ज़्यादा नहीं हो पाए हैं, लेकिन फिर भी जो है इससे एक आशा की किरण तो है कि हो सकता है कि आगे आके सीवियर के लिए भी हो जाएगा ये वाला मोनोक्लोनल कॉकटेल, ठीक। और इमर्जिंग वेरिएंट्स हैं जैसे delta plus variant of interest जो है उसके ऊपर भी दिखाया गया है कि डेल्टा प्लस के ऊपर इतना मतलब जो है कारगर नहीं है, एफिशिएंट नहीं दिखाया गया है, एफिकेसी इतनी ज़्यादा मोनोक्लोनल की दिखी नहीं है, ठीक। अभी अभी जो नई स्टडी हुई है इसमें क्या बताया गया है, अब यहाँ पे आशा किरण जग गई। अब यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड जो है उसने कहा जो रिकवरी ट्रायल हम कर रहे थे उसमें देखा गया है कि जो सीवियर पेशेंट भी हैं कोविड नाइन्टीन के, ठीक है, जिसमें अपना नेचुरल एंटीबॉडी रिस्पॉन्स वो नहीं कर पा रहे थे, इन पेशेंट्स में। सीवियर हो गया भाई, नहीं कुछ उनका एंटीबॉडी का रिस्पॉन्स आ रहा ना, तभी तो इतना कोविड नाइन्टीन उनके ऊपर हावी होता आ रहा है। तो उनके ऊपर ये जो रीजेंस रेजेनरॉन्स मोनोक्लोनल एंटीबॉडी कॉकटेल है, इसको काफ़ी जो है कारगर माना जा रहा है, देखा गया है। ठीक, जो डेथ का रिस्क है वो करीबन फिफ्थ, मतलब कि आपका ट्वेंटी परसेंट जो है कम कंपेयर टू मतलब नॉर्मली देखा जाए तो कम कर देगा रिस्क। ठीक, तो मतलब काफ़ी अच्छे ये आए हैं इसके रिजल्ट। सौ पेशेंट अगर सीवियर वाले हैं तो उनमें जो है ये कहा गया है कि छः कम मौतें होंगी। ठीक है, रीजन्स वाला अगर मोनोक्लोनल कॉकटेल देंगे तो। और थेरेपी ने बताया है कि जो हॉस्पिटल स्टे भी जो है, लोगों का जो हॉस्पिटल में कम रुकना पड़ेगा सीवियर होने के बावजूद भी, मोनोक्लोनल इस वाले से चार दिन कम हो जाएगा कम से कम, और उनका जो वेंटिलेटर पर जाने का रिस्क है वो भी कम होगा। ठीक, इस ऐसी जो फाइंडिंग्स ये बताती हैं कि वो लोग चाहे वो कैसे भी सीवियर हों चाहे जो भी हों, अगर खुद से उनका एंटीबॉडी का रिस्पॉन्स नेचुरली नहीं आ पा रहा है तो मोनोक्लोनल जो रीजन्स वाला ये वाला जो है ये काफ़ी इफ़ेक्टिव है। ठीक, ये काफ़ी इफ़ेक्टिव है और अगर हॉस्पिटलाइज्ड हैं तो इस थेरेपी क्या इंडिया में भी अवेलेबल हो जाएगी? हाँ बिल्कुल होगी। और स्विस की जो कंपनी है रोश और इंडियन कंपनी है सिप्ला, ये दोनों लोग मिलके जो इंडिया में इसको उपलब्ध कराएंगे। इसमें कौन कौन सी एंटीबॉडीज़ है इसका उसको जानना बहुत ज़रूरी है। कैसीरीवीमैब, कैसीरीवीमैब और एमदेवीमैब, ठीक, ये दो हैं, इनको ध्यान रखना। और इनको अप्रूवल भी दे दिया है इमरजेंसी यूज़ का सी डी एस ओ ने, ठीक है, C D S C O ने, आपका central drug standard control organisation. अभी जून के शुरुआत में जो है एक और जो है antibody cocktail therapy Eli Lilly's का जो है बामलानीवीमैब और एस्टेसीवीमैब ने भी जो है सिमिलर इमरजेंसी अप्रूवल मांगना मांगा हुआ है। ठीक है, अच्छा, बोथ एंटीबॉडी कॉकटेल जो ऊपर इसकी बात हुई और ये एली लिलीज वाला, ये बताते हैं कि जो लोग mild to moderate Covid nineteen के हैं, जिनका ऑक्सीजन को जिनकी रिक्वायरमेंट नहीं है और जो हाई रिस्क पे हैं, ये मतलब हाई रिस्क ऑफ प्रोग्रेसिंग मतलब सीवियर डिजीज़ में जा सकते हैं, उनके ऊपर जा काफ़ी जो है यूज़ इनको किया जा सकता है। ठीक, तो ये था हमारा पहला टॉपिक, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, नए नए आ रहे हैं कोविड नाइन्टीन संबंधित, कुछ ना कुछ तो आएगा ही, तो सारी चीज़ें हमें पढ़ना ज़रूरी है। चीन का शेंजाओ बारह मानव युक्त, यानी कि इसमें मैन मैन मिशन था, ये लोग गए हैं इसमें, और ये पहला ग्रुप ऑफ चाइनीज एस्ट्रोनॉट जो है वो अब चला गया है, जो अंडर कंस्ट्रक्शन है स्पेस स्टेशन उसके लिए जा चुका है। काफ़ी मेजर स्टेप है, चाइना अपना खुद का स्पेस स्टेशन बनाने के काफ़ी करीब है और नेक्स्ट ईयर तक इसको पूरा फंक्शनिंग करना है। ये जो है चाइना का, देख रहे हैं कितनी तेज़ी से काम करता है। चाइना ने अभी जो है पीछे दस मंजिले की इमारत बनाई आपका सिर्फ अट्ठाईस घंटे में, दस मंजिले की इमारत। तो देखिए शेनझोउ बारह जो है वो लॉन्च किया गया जिक्वान से, गोबी डेजर्ट से। गोबी डेजर्ट एक कोल्ड डेजर्ट है और आपका ये जिंगजियांग वाले प्रोविंस के आसपास ही होता है। गोबी डेजर्ट है, टकला मकान है, ये सब देखना मैप पे जाके एक बार, ठीक। और इसमें एस्ट्रोनॉट थे वो तियाने में घुस गए और जो है around six and half hours later, ठीक, शेनझोउ से चले और फिर तियाने में चले गए। अभी दिखाऊंगा इसकी पूरी पिक्चर क्या है। और this has come after launch of Tianzhou दो कार्गो जो है स्पेसक्राफ्ट था, इसका लॉन्च हुआ which carried the vital supply. ये तियानझोउ दो जो है वाइटल सप्लाई लेके गया है और तीन मैन का क्रू है, will be in the orbit for three months. अब ये ऑर्बिट में रहेगा तीन महीने के लिए। This is the first of two manned space missions जो कि इस साल होंगे चाइना के द्वारा। काफ़ी इंटेंस शेड्यूल है, दो हज़ार बाईस तक इनको अपना स्पेस स्टेशन बनाना है। आप देखिए यहाँ पे, ये देखिए, इसको आप अगर ऐसे देखेंगे तो ये ये इसका मतलब ऐसे एक चार्ट है और इसमें देखो शानझोउ की बात हो रही है, ये ऊपर लाइफ बोट है, ठीक है ना, ये चीज़ ऐसे आपका वेंशियन science लैब है आपका ये वाला, ठीक। वैसे ही मैंगचियन, ये आपका जो है ये भी science लैब है। तियानझोउ जिसके ऊपर अभी बात हुई, रोबोटिक कार्गो शिप है, वो ये हो गया, ठीक है। तियान है वो यहाँ पे हो गया। तियान जो है ये कोर मॉड्यूल होगा और ये मेन लिविंग एरिया होगा एस्ट्रोनॉट्स इन सब के लिए, ठीक। तो ये जब बन जाएगा तो इस तरीके का दिखेगा आपका स्पेस स्टेशन। अब देखिए शानझोउ बारह मिशन, ठीक है, शानझोउ देखो ये ऊपर ही आ रहा था ये ये वाला, ठीक। तो जो शानझोउ बारह मिशन है ये काफ़ी बिजी शेड्यूल चल रहा है चाइना का, और ये जो है क्या करेगा, चाइना के स्पेस स्टेशन को जो है पूरा करने की कोशिश करी जा रही है। जैसे कि अभी पीछे जो है तियानझोउ दो जो है कार्गो स्पेसक्राफ्ट, ठीक है, इसमें कार्गो है तो वाइटल सप्लाईज कुछ दिख गई हैं स्पेस स्टेशन के लिए, और at least five more mission planned है इस साल के लिए, ठीक। तो ये सब बारह जो भी चीज़ें जैसे ट्वेल्व सेंजाओ बारह है तो ये क्या है कि इस वाले एरिया को कंप्लीट कर रहा है, ठीक है। तियानझोउ की बात हुई तो ये वाले एरिया को कंप्लीट कर रहा है। तो इस तरीके से धीरे धीरे जो है जैसे एक चिड़िया जो है घोंसला अपनी बनाती है एक एक दिन का लाके, वैसे ही स्पेस स्टेशन बनाया जा रहा है चाइना का, अलग अलग जो है मिशन मैन मिशन ये सब ले जाकर, ठीक है। सिंपल भाषा में ये समझने की कोशिश करिए। और ऑब्जेक्टिव इसका यही है the mission जो है कि जो भी टेक्नोलॉजीज़ हैं ताकि एस्ट्रोनॉट लॉन्ग टर्म तक वहाँ पर रुक सकें, उनके स्वास्थ्य अच्छा बना रहे, उनकी रिसाइकलिंग, लाइफ सपोर्ट सिस्टम ये सब कुछ अच्छा चलता रहे, एक्स्ट्रा व्हीकुलर एक्टिविटीज़ होती रहें, इन ऑर्बिट मेंटेनेंस होती रहे, इन सबको जानने के लिए ये वाले जो है स्पेस मिशन लेके जा रहा है चाइना और अपना स्पेस स्टेशन बना सके। कंसर्न्स यहाँ पे ये है कि चाइना स्पेस स्टेशन बना रहा है तो इसमें यू एस ने जो इसका रोबोटिक आर्म है, ठीक है ना, रोबोटिक आर्म की बात करी थी ना यहाँ पे, ये वाला तियानजाओ जो है उसको यू एस ने बोला है कि भैया इससे तो वेपन की तरह यूज़ किया जा सकता है। चाइना ने मतलब यू एस ए ने चाइना के रोबोटिक आर्म पे थोड़ा सा संशय दिया है कि इसका मिलिट्री एप्लीकेशन भी है, ठीक है ना। और ये चीज़ है कि ये कंसर्न है कि could be future future में, भविष्य में क्या है कि ये दूसरे सैटेलाइट्स को जो है पकड़ने के काम आ सकता है, ठीक। तो ऐसा यू एस ए ने अपना जो है एक क्रिटिसिज्म या फिर इसको जो है एक संशय इस पर जाहिर किया है। चीन का जो स्पेस स्टेशन है ये आपका जो है लार्जली, क्योंकि यू एस का काफ़ी ऑब्जेक्शन रहा है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में चाइना वाले नहीं आ पाएंगे, इसलिए चाइना ने अपना ही स्पेस स्टेशन बना लिया है। बोलते हैं ना कि आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है वाली बात है, अगर ज़रूरत है तो लोग आविष्कार करते हैं। तो यू एस का ऑब्जेक्शन, अब चाइना ने खुद ही अपना जो है बना लिया है, बना रहा है। अभी जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है उसमें कौन कौन लोग हैं? NASA, United States, Roscosmos Russia, JAXA Japan, E S A आपका यूरोप और कनाडा, ठीक। अगला जो हमारा टॉपिक है वो Twitter से संबंधित है। देखिए क्या है कि एक होता है सेफ हार्बर रूल। बहुत आसान भाषा में अगर बोलूँ तो जो है कानून में, लॉज में, जैसे भारत में भी उन्यासी सेक्शन है जो इंडियन आपका इंफॉर्मेशन technology एक्ट में, उसमें ये कहता है कि कोई व्यक्ति कोई अगर डिजिटल प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रहा है, जैसे Twitter ने किया, ठीक, तो और यहाँ पे कई लोग आ रहे हैं, यहाँ पे कई लोग आ रहे हैं, ठीक, ये कोई सेंडर है, रिसीवर है, कोई पोस्ट कर रहे हैं आप आपत्तिजनक या कुछ कुछ भी है, सेंडर रिसीव कोई दूसरा कर रहा है, उसको मॉडिफाई कर रहा है, आगे जा रहा है, तो इसमें आपत्तिजनक अगर कोई है, कोई चीज़ मतलब रिलीजन या फिर किसी चीज़ को हर्ट कर रहा है, तो इसमें Twitter जो कि एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रहा है उसके ऊपर नहीं, उसको मतलब सेफ हार्बर है, उसको इसके लिए जो है इस आपत्तिजनक या फिर इस ट्वीट के लिए जो है उसको नहीं जिम्मेदार ठहराया जाएगा। जिस बंदे ने भेजा है, रिसीव किया, मॉडिफाई किया, वो लोग जो है जिम्मेदार होंगे, उनके खिलाफ जो है कार्रवाई होगी लॉ के अनुसार, ठीक। ये सेफ हार्बर रूल होता था, लेकिन अभी क्या हुआ है कि अब ये सेफ हार्बर रूल इनके लिए, Twitter के लिए हट रहा है, क्योंकि अभी जब नए रूल्स आए हैं और काफ़ी हो हल्ला भी हुआ था, तो उसमें Twitter के जो है ने से कहा गया था कि भैया आप रेसिडेंट ग्रीवांस ऑफिसर, ठीक, आप nodal officer, chief compliance officer, इनको बनाओ, इनको अपॉइंट करो। तो जब ये कर रहा है तो Twitter जो है कई सारे जो मानक है उनको पूरा नहीं कर रहा है।
ठीक। और अगर पूरा नहीं करेगा तो मंत्रालय जो है हमारा इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंफॉर्मेशन technology वाला है, उसने कहा है कि फिर अब इनका सेफ हार्बर वाला रूल जो है हम नहीं हटा देंगे। और अगर कुछ इस तरीके का ऐसा कुछ होता है कि कोई इनके यहाँ कोई आके करे भी कोई आपत्तिजनक, तो भी हम Twitter को ही मानेंगे कि वो खुद ही नहीं करना चाह रहा है, ठीक है ना। जब वो ग्रीवांस ऑफिसर ये लॉ बनाया गया, लॉ ऑफ the land हमारे यहाँ भारत का बना है, तो Twitter का मानना चाहिए। Twitter हमारे यहाँ रह के काम करेगा ना हमारे हिसाब से, Twitter कोई अपना वो तो नहीं बना सकता, ये वाली चीज़ है, ठीक। सेक्शन सेवेंटी नाइन है इंफॉर्मेशन technology एक्ट में, और जो सोशल मीडिया इंटरमीडिएरी है Twitter, अब वो जो है इसका सेफ हार्बर हटाया जा रहा है। और इसमें यही है कि आपका अगर सेक्शन सेवेंटी नाइन ये कहता है कि इंटरमीडिएरी जो भी होंगे, जो भी प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रहे हैं, वो लीगली हेल्ड नहीं होंगे अगर उनके प्लेटफॉर्म पे कोई आके जो है उल्टी सीधी बातें कर रहा है तो, ठीक, जो कि लॉ के हिसाब से इलीगल हैं, उनके ऊपर कुछ पीनल एक्शंस होने चाहिए, कुछ जो है उनको पनिशमेंट देना चाहिए, ठीक। तो प्रोटेक्शन जो है एप्लीकेबल होगा और ये वाली चीज़ है। अगला क्या है कि आपका ये सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या इसमें कंप्लेंट किया है, सेंट्रल गवर्नमेंट की शिकायत क्या है केंद्र सरकार की, ये पूछा जा रहा है। देखिए Ministry of Law and Justice, Electronic और रविशंकर जी जो हैं, ये सारे मंत्रालयों के जो मिनिस्टर हैं, उन्होंने कहा है कि उन्होंने Twitter को काफ़ी खदेड़ा है और कहा है कि ये खुद जानबूझ के नहीं कंप्लायंस कर रहे हैं, जानबूझ के मतलब चाहते नहीं है कि कंप्लायंस किया जाए। और वो ये कह रहे हैं कि ये काफ़ी जो जैसे खुद को तो बहुत बड़ा Twitter ये मानता है कि फ्री स्पीच और जो है खुद मतलब लोगों को बोलने की आज़ादी होनी चाहिए सारा कुछ, लेकिन फिर क्यों मान क्यों नहीं रहे हो भाई? जो भी गाइडलाइंस हैं, लॉ बनाए गए हैं ना गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, पूरे जो है संविधान जो है आपका संसद ने सॉरी बनाया है, लॉ बनाया है, तो ये संसद क्या पूरे भारत के लोगों को रिप्रेजेंट करती है ना, तो उसको मानना चाहिए। तो ये वाली चीज़ है, Twitter तब भी इसको मान नहीं रहा, इसलिए हम इसका सेफ हार्बर वाला रूल हटा रहे हैं, ठीक। और मैनिपुलेट करता है, ये सारी चीज़ें बताई गई हैं। लाइक डिसलाइक कौन क्या हो सकता है, किसी पे भी वेरिफिकेशन, उसका वेरीफाइड वाले अकाउंट हटा देता है, ये सारी चीज़ें हैं। या Twitter को कैसे प्रभावित करता है, देखिए अगर शॉर्ट टर्म में देखा जाए, अगर एली प्रोटेक्शन हटती है, अगर कोई आके जो उल्टी सीधी बातें करता है, तो हम वो लोग जो हैं जो कर रहे हैं उनके अलावा जो है Twitter को भी इसमें इम्प्लीकेट करते हुए और उसको भी दोषी ठहरा सकते हैं, उसके खिलाफ भी एक्शन ले सकते हैं। वॉयलेंस वॉयलेंस अगर कोई आके करवाना चाह रहा है या फिर कुछ कर रहा है तो Twitter will be legally liable, ये बताया गया, ठीक। और इस क्या बाद में भी कुछ और हो सकता है, is is there something else that can happen subsequently, ठीक। अब आगे ही हो सकता है कि आप देखिए अभी तो शॉर्ट टर्म में ये है कि उसको माना जाएगा दोषी, आगे भी ये है कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो होता है एफ डी आई, ठीक है ना, प्रत्यक्ष रूप से जो निवेश होता है फॉरेन का, उसकी कैप कर देंगे। अगर सौ रुपये आ रहा है तो वो सौ रुपये नहीं, उसका खाली छब्बीस प्रतिशत तक का ही कैप हो जाएगा Twitter में, जो भारत में ये आएगा। बाकी चौहत्तर परसेंट जो है वो आपका इंडियन बायर्स जो है, वो ही ले पाएंगे, ठीक है। एफ डी आई मतलब कम होगा, फॉरेन का इन्वेस्टमेंट कम हो सकेगा, इंडियंस इस पर छब्बीस परसेंट की वो हो जाएगी, कैप हो जाएगी, बाकी चौहत्तर परसेंट जो है इंडियंस खरीदेंगे, क्योंकि मतलब इंडियन के द्वारा जब रूल होगा तो इंडियन के हिसाब से चलेगा। ये तो मतलब किसी ना किसी तरीके से हमें उनको अपने लॉ ऑफ the land के अनुकूल बनाना है। अब देखिए अगला जो हमारा टॉपिक है Herbicide Tolerant B T cotton, ठीक। अब बीटी कॉटन क्या है आपका कि ये एक इनके जेनेटिक स्ट्रक्चर में अनुवांशिक उसमें जो है चेंज कर दिया गया, और इसकी वजह से क्या होता है कि अब हर्बिसाइड अगर इनके ऊपर, जैसे हर्बिसाइड जो ऐसी हर्ब्स हैं जो अनवांटेड हैं, हम उगाना चाहते हैं कॉटन, और भी हर्ब्स उग गई हैं मान लीजिए, ठीक, जिसको वीड बोलते हैं, अनवांटेड प्लांट्स जो होते हैं, तो आप मतलब सारे पेड़ लगे हुए हैं, कॉटन का भी पेड़ लगा हुआ है, ठीक है, हर्ब्स भी उगी हुई हैं, कॉटन के पेड़ लगे हुए हैं, तो एक साथ अप्लाई कर दिया आपने हर्बिसाइड। तो हर्बिसाइड से क्या हुआ कि जो कॉटन है, क्योंकि बीटी कॉटन इसमें इसकी जीन में जो है कुछ ऐसे चेंजेस कर दिए गए हैं कि हर्बिसाइड से इसके ऊपर कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं, बाकी जो हर्ब्स हैं वो मर जाएंगी, ये कहा जा रहा है। लेकिन अभी तक मतलब हमने इसको ऑफिशियली देखा जाए तो इसको अप्रूव नहीं किया है, ये वाली बात है। इलीगल कल्टीवेशन हो रहा है Herbicide Tolerant B T cotton का, ये कहा गया, और काफ़ी तेज़ी से जंप आया है इसमें, और सीड मैन्युफैक्चर ये बोल रहे हैं, सेल भी हो रही है सीड पैकेट्स की, ये ठीक भी नहीं है, मतलब इस तरीके से कहा गया है। पिछले साल जो है मतलब पचहत्तर लाख हो गया है सीड पैकेट्स, जो बीज के जो है इनके पैकेट बिक रहे हैं, इलीगली हो रही है ये वाली, हमने इसको ऑफिशियली दिया नहीं है अप्रूवल। इसीलिए अब इंडस्ट्रीज़ ने ये कहा है, agriculture मिनिस्ट्री के पास गए हैं कि आप इस तरीके के सेल और इन लोग को पनिश करिए, इस तरीके कल्टीवेशन नहीं होना चाहिए, और ये environment और इकोनॉमिक कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं इसमें, पर्यावरणीय और आर्थिक कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं जो कि निगेटिव है। बीटी कॉटन जो होता है कि ये सिर्फ आपका एक ट्रांसजेक ट्रांसजेनिक क्रॉप है जिसको कि अप्रूव किया है केंद्र ने कि इसका कमर्शियल कल्टीवेशन हो सकता है भारत में, और इसको जो है जो माहिको है महाराष्ट्र की हाइब्रिड सीड कंपनी, और मोसांतो है, ये आपके यू एस की है, इसको जॉइंट वेंचर वेंचर बनाया गया था दो हज़ार दो में, वो चला रहा है, बना रहा है इसको, ठीक। बीटी कॉटन के खुद के भी कई सारे क्रिटिसिज्म थे। खैर यहाँ पे जो बात हो रही है वो ये है कि हर्बिसाइड इलीगली जो है वो यूज़ किया जा रहा है। इसमें अनुवांशिक रूप से जो है संशोधित किया गया था, जेनेटिकली मॉडिफाइड है, इंसेक्टिसाइड बना दिया गया, जो कॉटन बॉल वॉर्म होता है, एक कॉटन कॉमन पेस्ट होता है, इसमें ऐसा चेंज कर दिया गया कि ये खुद ही इसको मार देता है, बॉल वॉर्म को खुद ही इसको काटता है और मर जाता है। अब यहाँ पे जो हर्बिसाइड है उसमें जो ग्लाइफोसेट हर्बिसाइड है इसका यूज़ किया जाता है, ठीक। तो हर्बिसाइड जो ग्लाइफोसेट है ये इसके कैंसर करने के भी चांसेस बन सकते हैं अगर देखा नहीं गया तो।
ठीक, तो इसीलिए जो है इसका विरोध हो रहा है। अब Herbicide Tolerant B T cotton जो है इसमें भी अनुवांशिक रूप से जो है संशोधन किया गया है और इसमें ऐसे जीन्स को जो है अप्रूव्ड जीन्स को जो है चेंज कर दिया गया जो कि इंडिया में परमिसेबल नहीं है। Herbicide एक तरीके का पॉइजन होता है जो अनवांटेड जो वनस्पति उग गए हैं उनको जो है ख़त्म कर देता है, वेजिटेशन को। और ये टेक्निक ये है कि क्रॉप को रेजिस्टेंट बना देती है Herbicide से, जैसे मैंने आपको बताया अभी ऊपर। और इसकी नीड क्या है कि ये क्या है कि इसमें लेबर वेबर का यूज़ नहीं होता, एक साथ पूरा छिड़का और ख़त्म हो जाता है, वो सड़ के मर जाता है और बीटी कॉटन जो है वो बचा रहेगा, बाकी जो है सब थे वो ख़त्म हो जाएंगे, लेबर कम लगेगी, आसानी से हो जाएगा। ठीक, तो एस टी बी टी जो है simply one round of glyphosate, अगर ग्लाइफोसेट का स्प्रे किया जाएगा is needed with no weeding. ठीक, फार्मर के सात से आठ हज़ार रुपये बढ़ जा बच जाते हैं हर एकड़ पर। और साइंटिस्ट जो है वो उन्होंने ये कहा है कि also in favour of this crop, scientist favour करता है इसका। डब्ल्यू एच ओ ने भी कहा है कि हाँ ये कॉज नहीं करता है कैंसर, ऐसा बोला गया, लेकिन इंडिया में अभी इसको अलाउ नहीं किया गया है। कंसर्न्स क्या है, फार्मर ये कहते हैं कि इलीगल जो है फार्मर रिस्क पे है, इलीगल जो कॉटन सीड सेल है उनको ख़रीद रहा है और जो है इसकी क्वालिटी क्या है, गुणवत्ता क्या है, उसकी कोई जवाबदेही नहीं है। पर्यावरण भी इसमें पॉल्यूट हो रहा है, इंडस्ट्री को जो है लेजिटिमेट सीड सेल जो है वो जो नहीं मिल रही, टैक्स कलेक्शन गवर्नमेंट को नहीं हो पा रहा है भाई, क्योंकि ऐसे ही कोई आके बेच दे रहा है, गवर्नमेंट को तो ना मिलता है कुछ मिल रहा है। तो ये सारे कंसर्न है, इसलिए जो है इस पर ज़रूर देखना, इसको रोका जाएगा। और it will not, ये मतलब छोटे कॉटन जो सीड कंपनियां उनको तो ख़त्म ही कर देगा, और ये साथ ही साथ इंडिया की जो लीगल कॉटन सीड मार्केट है उसको भी ख़त्म करेगा। Regulators are only limiting their checking to licence dealers. ठीक, जो लाइसेंस डीलर हैं उन्हीं तक ही वो चेक कर पा रहा है रेगुलेटर, बाकी और लोग भी तो हैं जो इसको बेच रहे हैं। ठीक, तो और जिनको जो है गवर्नमेंट अभी नहीं पकड़ पा रही है। अगला जो हमारा टॉपिक है इंटीग्रेटेड पावर डेवलपमेंट जो है, इंटीग्रेटेड पावर डेवलपमेंट स्कीम। अभी क्या है कि पचहत्तरवां साल है हमारे भारत की आज़ादी का, तो कई सारे जो है इवेंट हो रहे हैं, उसी में एक इवेंट हुआ है अभी, आज़ादी का अमृत महोत्सव इसे बोला जा रहा है। एक सोलर रूफ टॉप, एक सोलर रूफ टॉप जो है पैनल लगाया गया पचास किलोवाट पावर का, सोलन हिमाचल प्रदेश हिमाचल प्रदेश में। ठीक है, इसमें किसके अंतर्गत, आपका इंटीग्रेटेड पावर डेवलपमेंट स्कीम के अंतर्गत, मिनिस्ट्री ऑफ पावर के अंतर्गत ये आती है स्कीम, जो पचास किलोवाट पावर का सोलर रूफ टॉप प्रोजेक्ट बनाया गया है। इसको Himachal Pradesh state electricity board ने लगाया है।
पचहत्तरवां साल जो है उसके लिए उसको इस इस इवेंट को भी इसमें जोड़ा गया है कि हम सोलर और ये वाली जो है नवीकरणीय ऊर्जा का यूज़ कर रहे हैं। ठीक, सोलन में लगाया गया। सोलन काफ़ी मतलब आप लोगों ने सुना होगा, हिमाचल प्रदेश में आपका शिमला विमला के पास में है, सोलन वैली बोला जाता है इसको। ठीक, और इसमें टोटल फोटोवोल्टाइक पैनल कितने लगाए गए, एक सौ बावन लगाए गए, और ये सारी चीज़ें इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। और इसको जो है project further reinforce go green initiative जो है, मतलब कि हर सब कुछ ग्रीन, पर्यावरण के लिए ग्रीन रहे, वो वाले इनिशिएटिव को पूरा करने के लिए लगाया गया है, और इसीलिए इसको जो है आज़ादी के अमृत महोत्सव में लिया गया है। ये स्कीम क्या है, Integrated Power Development Scheme तीन दिसंबर दो हज़ार चौदह चालू हुई थी। फ्लैगशिप स्कीम है मिनिस्ट्री ऑफ पावर की। इसमें पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन जो है, मतलब ये फाइनेंस करती है बिजली से, से संबंधित मुद्दे जो भी होते हैं, और ज़्यादातर ये पावर फाइनेंस कमीशन जो है ये एक नोडल एजेंसी है जो कि इम्प्लीमेंटेशन करता है, कार्यान्वयन कराता है, ऑपरेशन संचालित कराता है आपका I P D S scheme को। ठीक, इसमें फंडिंग पैटर्न क्या होता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जो अनुदान देती है वो सिक्सटी परसेंट देती है, पचासी प्रतिशत जो स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स हैं वहाँ पे दिया जाता है। एडिशनल ग्रांट जो है पंद्रह परसेंट है, पाँच परसेंट का जो स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स में है। और अचीवमेंट जैसे जैसे माइलस्टोन पूरा करते आओगे देते आएगा देता जाएगा ये गवर्नमेंट जो है। और योजना का उद्देश्य देखिए क्या है, उपभोक्ताओं को चौबीस घंटे सातों दिन जो है बिजली मिले और सभी को मिले, ऑल हाउस होल्ड को मिले, सब ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन लॉसेस जो हो जाते हैं वो ना हो। लोग जो है ना, कई लोग कटिया डाल के जो है वो चला लेते हैं, जो है बिजली चोरी करते हैं, वो सब ना हो। और मीटरिंग हो जाए, सबके यहाँ मीटर लगे रहें अर्बन एरियाज़ में। ठीक, अच्छा पी एफ सी इसमें है तो ये अर्बन एरियाज़ होगा। दूसरा होता है रूरल इलेक्ट्रो इलेक्ट्रिफिकेशन कॉरपोरेशन, वो आर ई सी जो है वो आपका रूरल एरियाज़ के लिए है। ठीक, इसके अलावा जो है डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर, उसमें इंफॉर्मेशन technology का पूरा यूज़ किया जाएगा और आपका ई आर पी का यूज़ किया जाएगा, मतलब वही है ताकि अर्बन टाउन्स में मतलब इंफॉर्मेशन technology का यूज़ करेंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो है एफिशिएंसी आ सके। और उसके बाद जो है अंडरग्राउंड केबलिंग भी करी जा रही है ताकि डिस्कॉम जो उदय उदय योजना जो है उसके अंतर्गत भी आपका जो है इसमें इनको इंटरमीडिएट जो है उनको पैसा वैसा मिल सके स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा। ठीक, ये सारी चीज़ें हैं। नेट मीटरिंग, नेट मीटरिंग क्या होता है कि आपने मान लीजिए सोलर पैनल के थ्रू कुछ बनाया, ठीक, आपने कुछ यूज़ किया, मान लीजिए सौ यूनिट्स आपने बनाया, आपने यूज़ किए अस्सी यूनिट, बीस यूनिट बच गए, तो बीस यूनिट आप सेल भी कर सकते हो, ये वाली बात है। आज का देखिए, आज का जो हमारा क्वेश्चन है वो है आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन। इसमें बहुत ही सिंपल सा मैंने आज क्वेश्चन पूछा है जी एस पेपर फोर से कि आचार विचार यानी ethics क्या है। ठीक है, ethics क्या है और अगर ethics और मोरालिटी के बीच में आचार विचार और नैतिकता की तुलना करें और व्याख्या करें, एक्सप्लेन करें, कंपेयर करें। ठीक, और हम आ गए अपने फेवरेट सेक्शन में जिसका नाम है कौन बनेगा I S P से। इसमें देखिए ये है स्टेटमेंट की National Internet Exchange of India ठीक, National Internet Exchange of India जो है उसके संबंधित कौन से स्टेटमेंट सही हैं? तो ये एक not for profit organisation जिसको सेक्शन एट के अंतर्गत, किसका, कंपनीज एक्ट के दो हज़ार तेरह के अंतर्गत बनाया गया है, क्या ये सही है? ये Ministry of Electronics and Information Technology के अंतर्गत आता है, क्या ये सही है स्टेटमेंट? और इसका मेन मतलब ये इसलिए सेटअप किया गया जितने भी इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, जैसे रिलायंस जियो हो गया, इंटरनेट हो गया, आपका एयरटेल हो गया, ये सब हैं, ये सब जो है अमंग थेमसेल्व्स जो है आपका purpose of routing domestic traffic जो है जितना भी है विद इन the country उसको एक साथ जो है जोड़ सके, ठीक है, तभी तो बन पाएगा ना एक्सचेंज, आपका इंटरनेट का एक्सचेंज बन पाएगा। मतलब एयरटेल जियो से जुड़ा हुआ है, वोडाफोन से जुड़ा हुआ है, ठीक है ना, और इन सब से। तो देखिए यहाँ पे तीनों ही स्टेटमेंट सही हैं आपका National Internet Exchange of India से संबंधित, ठीक। इसका जो निक्सी का जो आपका फाउंडेशन डे होता है उन्नीस जून को मनाया जाता है, ठीक, अठारहवां अभी उन्नीस जून को मनाया गया था, दो हज़ार तीन से चालू है। और जो सिटीजन्स है इसको हम लोगों ने पहले कवर भी किया हुआ निक्सी को बहुत डिटेल में। For spreading the internet technology काम करता है, इंटरनेट technology ज़्यादा से ज़्यादा लोग के पास पहुंच सके, ठीक। और ये करता क्या क्या है, इसकी एक्टिविटीज़ क्या है कि इंटरनेट एक्सचेंज, इंटरनेट डाटा को एक्सचेंज करता है I S P के थ्रू, ठीक, between I S P and C D Ns. और ये मैनेज करता है, ऑपरेट करता है, जैसे जो कई सारे आपने जैसे जी ओ वी डॉट इन देखा होगा, ठीक है, इसको, या फिर जो है भारत डॉट भारत ये लिखा हुआ है, तो ये जो डोमेन्स नेम होते हैं ना, ये वाले डॉट के बाद वाले, इनको भी मैनेज करता है भारत में, ठीक है। अगला जो क्वेश्चन है वो है कि जान है तो जहां है कैंपेन चल रहा है, उससे संबंधित फॉल्स कौन सा है। अब देखिए क्या है कि ये नेशन वाइड एक अवेयरनेस जागरूकता जो है कैंपेन चलाया गया है माइनॉरिटीज़ के लिए डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट रामपुर उत्तर प्रदेश में, ठीक। एक नेशन वाइड अवेयरनेस कैंपेन जो कि लॉन्च किया जाएगा रामपुर डिस्ट्रिक्ट से, जो कि माइनॉरिटी जो है आपके अल्पसंख्यक से मतलब काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे कंसंट्रेशन है। और इसका एम जो ये है कि crush and curb curb crush and curb the rumours and apprehension being spread by some vested interested group regarding the ongoing vaccination drive. अब इसमें यह है कि वैक्सीनेशन से संबंधित कई लोग जो है ये कह रहे हैं कि अरे इससे नपुंसकता नपुंसकता आ जाएगी, इम्पोर्टेंट हो जाओगे, बच्चे पैदा नहीं कर पाओगे, तुम्हें जो है ये ब्लड क्लॉटिंग हो जाएगी, तुरंत मर जाओगे, ये वो सब जो फैलाई जा रही हैं उनके खिलाफ जो है ये एक मुहिम है और अमित शाह जी ने जो है लॉन्च किया है। तो देखिए अमित शाह जी ने लॉन्च नहीं किया है, मुख्तार अब्बास नकवी जी जो माइनॉरिटी मिनिस्टर्स हैं, ठीक, मंत्रालय के, उन्होंने लॉन्च किया जान है तो जहान है जागरूकता कैंपेन। इसी के साथ में हमारा आज का सेशन खत्म होता है। अगर आप लोग को अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक का बटन तोड़िए, शेयर एंड सब्सक्राइब का बटन दबा के लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा जोड़िए इस मिशन में, जिसमें हम लोग चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का upsc और अदर स्टेट पीसीएस एग्जामिनेशन में सिलेक्शन हो सके। current affair का कोई भी क्वेश्चन आप लोग का गलत ना हो, ठीक। और अगर आप लोग को हमारा कंटेंट और गाइडेंस अच्छा लगता है तो epfo और upsc में आप लोग कंप्लीट पेड ग्रुप या फिर टेस्ट सीरीज़ का पेड ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero double six zero eight nine पे कॉल करके। तो चलिए कल फिर से मुलाकात होगी सुबह छः बजे। तब तक के लिए आप लोगों से लेते हैं अलविदा। सुरक्षित रहिए, खूब पढ़ते रहिए। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है। वंदे मातरम।